Hello everybody, I'm Deeksha Sharma and you're watching commerce.com. In this lecture we will study here dissolution of partnership firm. अभी तक हमने पढ़ा था partnership डीड का dissolution, अब हम पढ़ेंगे partnership firm का dissolution. ओके, तो दो, दोनों में फ़र्क क्या है और दोनों में ट्रीटमेंट क्या अलग होता है, चलो शुरू करते हैं। अगर आपने 11th तक लेक्चर नहीं देखे हैं तो वो ज़रूर देखिएगा, क्योंकि वहाँ पर हमने तीन चैप्टर कवर किए हैं। ओके, सो ये हमारी अकाउंटिंग की सीरीज़ चल रही है, सो इसे ही आगे बढ़ाते हुए शुरू करते हैं। इससे पहले आप वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Okay, so let's just start this lecture. So what is given here, dissolution of firm. अब क्वेश्चन अराइज होता है कि Dissolution of firm है क्या। जब एक फर्म में पार्टनर्स के बीच में रिश्ते ही ख़त्म हो जाएं, यानी कि एक बार तो रिश्ते बदल जाएं, यानी कि अगर ए बी सी थे जिनमें से सी चला गया और इन दोनों के बीच में रिश्ता क्या बदला, पहले इनका कुछ प्रॉफिट शेयरिंग रेशो था, मान लो वन टू थ्री का कुछ था, और वो बदल कर अब फिफ्टी फिफ्टी हो जाए तो रिश्ता बदला ना, प्रॉफिट से रिलेटेड कुछ टर्म एंड कंडीशन बदली ना, लेकिन ख़त्म तो नहीं हुई। सो यही डिफरेंस है दोनों के बीच में कि यहाँ पर चीज़ें बदल जाती हैं partnership डीड के Dissolution में, लेकिन फर्म के Dissolution में क्या होता है कि बिल्कुल ही उनके बीच के रिलेशनशिप, टर्म, कंडीशन सब ख़त्म हो जाती हैं, partnership firm ही बंद होने आती है। ओके, सो हम पढ़ते हैं कि ये किस किस केस में होता है। तो डेफिनेशन आपको यहाँ से क्लियर होगी। हमने देखा था कि partnership डीड किस लिए बंद होती है, या तो उनके प्रॉफिट्स चेंज हो जाएं, या कोई नया पार्टनर एडमिट हो जाए, या रिटायरमेंट हो जाए, या डेथ हो जाए किसी पार्टनर की, इसलिए। अब हम देखते हैं कि Dissolution of firm क्यों होता है। Dissolution of firm take place in any of the following way. इनमें से किसी भी एक कारण की वजह से Dissolution हो सकता है। अब वो कौन-कौन सी वजह है? सबसे पहले है Dissolution of Dissolution by agreement. अगर पार्टनर्स के बीच में ये एग्रीमेंट है कि वो खुद से इस partnership डीड को कभी भी ख़त्म करेंगे तो Dissolution हो सकता है। या फिर वो आपस में, मतलब पहले से तय नहीं था कि वो इस कॉन्ट्रैक्ट को या इस फर्म को बंद करेंगे, लेकिन अभी उन्होंने एक एग्रीमेंट कर लिया इसको बंद करने का, तब भी वो कर सकते हैं। तो ये क्या हुआ, Dissolution by agreement. Okay, next point, compulsory dissolution. Compulsory dissolution तब होता है जब ये कंपल्सन आ जाए, मतलब कंपल्शन कैसे आए कि आपका कोई एक पार्टनर वो इंसॉल्वेंट हो जाए, या फिर क्या हो कि वो कुछ गलत तरीके से यानी कि इलीगल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हो कोई, या फिर पूरी की पूरी फर्म इलीगल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हो, या कोई ऐसा इवेंट या मिस्टेक हो जाए पार्टनर से जो कि किसी एक्ट के अकॉर्डिंग गलत हो, ठीक है। तो इसी को ही क्या कहते हैं, यानी कि जैसे हम मान सकते हैं कि किसी एनिमी कंट्री के साथ आप आ, अपना बिजनेस कर रहे हैं या इस तरह की चीज़ें, तो वो क्या होगा, कंपलसरी Dissolution, ऐसी फर्म को बंद ही किया जाएगा अकॉर्डिंग टू लॉ। तो ये हुआ और ये हुआ। अब नेक्स्ट बात करते हैं on the happening of certain consequences या फिर कंटीजेंसीज। तो उस केस में क्या होता है, जब कॉन्ट्रैक्ट दोनों पार्टनर्स के बीच में या फर्म के बीच में डिसॉल्व हो जाए, मतलब एक कॉन्ट्रैक्ट था कि हमें सिर्फ ये एक बिल्डिंग प्रिपेयर करनी है, उसके लिए उन्होंने एक partnership firm एस्टेब्लिश की और जब वो काम पूरा हो गया तो उसे बंद कर दिया, ठीक है। तो उसमें कोई फिक्स टर्म उन्होंने पहले से बता रखी हो कि इतने पे हमारी एक्सपायरी डेट हो जाएगी इस partnership की, या कॉन्सेंट के साथ, या जो मेन उनका हेड था या कुछ भी उसकी डेथ हो जाए किसी पार्टनर की, उसके बाद वो कहें कि इसे बंद कर दो, तो ये कंडीशंस पे अलग-अलग पर डिपेंड करती है, या एक कोई भी पार्टनर या सभी पार्टनर्स इंसॉल्वेंट हो जाएं। इंसॉल्वेंट मतलब कि वो दिवालिया हो जाएं, उनके पास पैसे ना रहें। सो ये केस हो गया। अब Dissolution बाय नोटिस। अब नोटिस का केस भी कैसा है कि पार्टनर्स, एक पार्टनर या सभी पार्टनर्स नोटिस दें फर्म को डिसॉल्व करने के लिए, एक रिटर्न नोटिस होना चाहिए। तो ये हो गया Dissolution बाय कोर्ट। अगर कोर्ट ये नोटिस दे दे या फिर कोर्ट कहे कि इसे बंद कर दो, यानी कि अगर कोई पार्टनर गलत एक्टिविटी करता है, इलीगल अकॉर्डिंग टू लॉ, या फिर कोई पार्टनर गिल्टी है मिसकंडक्ट के लिए किसी दूसरे पार्टनर के साथ, तो वो कैसे भी हो सकती है, यानी कि उसका प्रॉफिट ना दे रहा हो, इस तरह की चीज़ें हो रही हैं, तो कोर्ट उन्हें आदेश देता है कि इस फर्म को बंद कर दो। ओके, तो ये सारे पॉइंट क्लियर हुआ है। अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट पॉइंट पर। दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है, अभी हमने डिफरेंस को देख लिया एक बार, लेकिन अब यहाँ से देखते हैं कि ट्रीटमेंट ऑफ बिजनेस के केस में the business is not treat terminated. तो टर्मिनेटेड के केस में क्या है, अगर हम partnership की बात करें तो बिजनेस टर्मिनेट नहीं होता, यानी कि बिजनेस चलता रहता है, लेकिन अगर फर्म का Dissolution है तो बिजनेस बंद हो जाएगा। Settlement of asset and liability. अब एसेट और लाइबिलिटीज़ को कैसे सेटल किया जाता है? Asset and liabilities are revalued and new balance sheet is drawn. यहाँ पर नई बैलेंस शीट बनती है और पुरानी वालों को हम दोबारा से एडजस्ट कर लेते हैं। यहाँ पर बैलेंस शीट बंद ही हो जाती है।
कोर्ट का इंटरवेंशन, यहाँ कोर्ट का कोई इंटरवेंशन नहीं होता, यहाँ पार्टनर्स आपस में मिलकर यानी कि म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग या एग्रीमेंट से काम करते हैं। यहाँ कोर्ट का इंटरवेंशन हो सकता है और होता है। इकोनॉमिक रिलेशनशिप, यहाँ क्या है कि इकोनॉमिक रिलेशनशिप जो है पार्टनर्स के बीच में वो जारी रहती है, यानी कि वो पार्टनर्स फिर भी रहते हैं। और यहाँ क्या है, इकोनॉमिक रिलेशनशिप ख़त्म हो जाती है। क्लोजर ऑफ बुक्स, यहाँ पर भी बुक्स क्या है, बदल जाती हैं, कंटिन्यू रहती हैं लेकिन, ठीक है। और यहाँ क्या है, books of account are closed. तो ये चीज़ें हुई। अदर डिसोल्यूशन मतलब it may happen in involve dissolution of firm. तो इसे क्या कह सकते हैं हम, फर्म का डिसोल्यूशन इसके अंदर इंक्लूड है, लेकिन इट नेसेसरी इन, लेकिन जो partnership का डिसोल्यूशन है, मतलब partnership के dissolution में मे बी फर्म का dissolution हो जाए, लेकिन फर्म के dissolution में तो तय है कि partnership का dissolution तो होगा ही होगा। ओके, यहाँ से सब पॉइंट क्लियर हुए। आगे चलते हैं settlement ऑफ Accounts, कि अब जो हम Accounts बनाएंगे उनको कैसे सेटल किया जाए, कैसे प्रिपेयर किया जाए। तो यहाँ दो तरीके हैं। In the case of dissolution of firm, the firm cease to conduct business and has settle its account, यानी कि जो बिजनेस अभी कैरी ऑन हो रहा था उसे बंद कर दो और क्या करो, जो बुक्स ऑफ अकाउंट हैं उन्हें सेटल करो, यानी कि जिसको जितना देना है वो दो और जिससे लेना है वो लो, और अपनी सारी एसेट्स को बेच के पैसा जमा करो अपनी लाइबिलिटीज़ को फुलफिल करने के लिए। For this purpose it dispose of all the asset, यानी कि एसेट्स को बेच दिया जाता है for satisfying all the claims against it. Okay, clear. In this context it should be noted that subject to agreement among the partners of the following rule, यानी कि जो सेक्शन 48 है वो यहाँ अप्लाई होगा, एसेट्स को बेच दिया जाएगा, क्यों, लाइबिलिटीज़ को पे करने के लिए, और जो बचा हुआ पैसा होगा वो पार्टनर्स बांट लेंगे। अब ये क्या है, treatment of losses. Treatment of losses हम कैसे करते हैं, सबसे पहले हम जो भी लॉस हुए उन्हें सोचते हैं कि हम प्रॉफिट में से ही डिस्पोज हो जाएं, यानी कि उन्हें हम प्रॉफिट में से ही दे सकें। तो सबसे पहले प्रॉफिट का इस्तेमाल किया जाता है, जो भी हमारे इस साल के प्रॉफिट या पिछले साल के प्रॉफिट हो, तब भी पैसा अगर कम पड़े तो पार्टनर्स की कैपिटल में से लिया जाता है। ओके, अगर तब भी पैसा कम करे तो लास्ट में क्या होता है, जो पार्टनर्स हैं वो इंडिविजुअली उस पैसे को अपने शेयर के हिसाब से लेकर आते हैं। ओके, अब एसेट का क्या है, एप्लीकेशन ऑफ एसेट्स। तो क्या होगा कि जो एसेट को बेचने से पैसा आया है या कुछ भी, तो the asset of the firm include any sum contributed partners to make up deficiency of capital. ठीक है, तो कैपिटल एसेट के अंदर वो पैसा इकट्ठा होता है पार्टनर्स का जो कि आ, उनकी कैपिटल के मतलब जो लाइबिलिटीज़ पे करनी है वो उन सब के लिए काम में आए। तो इसमें क्या है, in paying of debts of a firm to the third party, तो सबसे पहले अब उसका इस्तेमाल कैसे होगा, सबसे पहले थर्ड पार्टी को, यानी कि जो बाहर के हमने लोन्स वगैरह ले रखे हैं वो पे किए जाएंगे। उनको पे करने के बाद जो बचा, in paying each partner proportionally what is due him from the firm advance is distinguish and capital, मतलब थर्ड पार्टी को देने के बाद जो पैसा बचा वो पार्टनर्स में बटेगा। Okay, in paying of each partner proportionally what is due to him account of capital, वो उनकी कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। एंड द रेजिड्यू, मतलब अगर फिर भी बच जाता है तो shall be divide among the partner in their profit sharing ratio. So ये चीज़ें हैं जो क्लियर हुई। आपको थर्ड पार्टी को पहले देना होता है और अगर इक्विटी है और ये सारी चीज़ें हैं तो उनको बाद में देना होता है, राइट। तो ये क्लियर होने के बाद let's move to the next slide. यहाँ है private debts and firm debts. तो प्राइवेट डेप्ट्स और ये फर्म डेप्ट्स, व्हेन टू और both the debt debts of a firm, private debts and firm debt coexist, following rules apply. यानी कि अगर आपने प्राइवेट जगह मतलब किसी से पैसा ले रखा है और फर्म के भी कुछ डेप्ट्स हैं यानी कि, तो क्या होगा, the property of the firm shall be applied first in the payment. जो किसी फर्म की अगर प्रॉपर्टी है तो वो उसकी पेमेंट पहले की जाएगी। Firm and then surplus if shall be divide among the partners as their claim. तो ये वही बात है जो हमने पहले पढ़ी कि पहले बाहर वालों का पैसा दो, उसके बाद जो भी फर्म के अंदर है। इस लाइन का मतलब ये है कि the property of the firm shall be applied first to the payment of debts, मतलब डेप्ट्स को पहले पे किया जाएगा और बाद में, बाद में अगर पार्टनर्स का कोई उधार बाकी है तो उसे चुकाया जाएगा, ये चीज़। अब सेकंड पॉइंट देखते हैं, the private property of any partner. अब जो पैसा, एक बात थी कि वो अपनी प्राइवेट कैपिटल में से या अपनी प्राइवेट जो उनकी एसेट्स थी, जैसे उनका घर या ज़मीन, तो उसको भी ला सकते हैं, वो लेके आना पड़ेगा अगर पैसा कम पड़ता है तो। तो क्या उनके प्राइवेट जो संपत्ति है उसमें किस किस को इंक्लूड किया जाएगा, यहाँ उसकी बात हो रही है। उनकी फैमिली के जो भी लोग हैं, यानी कि वाइफ है, चिल्ड्रन है, उनकी प्रॉपर्टी को यहाँ इंक्लूड नहीं किया जाएगा। ओके, यानी कि उसकी खुद की प्रॉपर्टी को हम मंगवा सकते हैं फर्म के लॉसेस को फुलफिल करने के लिए, राइट।
तो सो आई होप कि ये क्लियर हुआ होगा। So let's just move to the next. अब यहाँ क्या है, रियलाइजेशन अकाउंट। रियलाइजेशन अकाउंट हम प्रिपेयर करते हैं बिल्कुल रिवैल्यूएशन की तरह, लेकिन ये एक ऐसा अकाउंट है जिसके बाद बाकी बुक्स बंद हो जाएंगी, यानी कि यहाँ सारी चीज़ें बिकती हैं। तो हमें जितनी भी एसेट्स हैं एक बार यहाँ ट्रांसफ़र करनी होती हैं उनकी वैल्यूज़ पर डेबिट साइड, और जितनी भी लाइबिलिटीज़ हैं वो क्रेडिट साइड, जैसे land, building, plant, machinery, bill receivable, sundry debtors, cash bank, इस तरह से। <clears throat> ओके, तो ये क्या हुआ, payment of unrecorded liabilities, capital account liabilities and profit transfer to purchase account. कोई भी प्रॉफिट आएगा तो वो यहाँ, और लाइबिलिटीज़ का ये सारा यहाँ तक क्लियर हुआ। एंड सेल्स ऑफ एसेट, यानी कि ये जो एसेट बिकेंगी ना, ये तो उनकी एक्चुअल वैल्यू दिखा दी, और बिकी जितने की भी वो यहाँ इस साइड दिखाया जाएगा। लाइबिलिटीज़ की एक्चुअल वैल्यू यहाँ, बिकी वो यहाँ दिखाई जाएंगी। दोनों के बैलेंस से प्रॉफिट या लॉस डिसाइड होगा और वो आगे फर्दर ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। Clear? Okay, so this is enough for today. I hope you like this lecture and keep learning, keep growing. Thanks for watching and please subscribe our channel and like this video.